तो हेलो फ्रेंड्स, है welcome back, आप सबका फिर स्वागत है मेरे चैनल पर। जैसा कि हर एक नए टॉपिक के साथ आज एक टॉपिक लेकर आया हूँ। आज हम बात करेंगे जो है सूज चुकी है, वाइट कलर का कुछ पर्दा उसके ऊपर आ चुका है, तो बहुत सारे ऐसे आंखों की प्रॉब्लम होती है, तो उसको किस तरह हैंडल करें, किस तरह उसको केयर करते हैं और क्यों ये डिसीज़ जो है पैदा होता है उसके बारे में बात करेंगे। सबसे पहले हम बात करेंगे जो है पानी के गंदे होने की वजह से, पुअर क्वालिटी ऑफ वाटर की वजह से प्रॉब्लम ज़्यादा पैदा होते हैं। लेकिन आप इसको मेट्रोडाजल टैबलेट्स मिलते हैं उससे भी आप क्योर कर सकते हैं। लेकिन सबसे पहले हम बात करें, अगर आप बात करें बड़े आँखों वाली या आंखें बाहर होने से, नॉर्मल तौर पर एक अलग फिशेस आते हैं, जैसा कि एक ब्लैक मोर होता है, सेलेस्टियल गोल्ड फिश होता है, आई गोल्ड फिश होता है, टेलीस्कोप गोल्ड फिश होता है। तो इनको कॉमन होता है कि इनकी फिशेस की आंखें जो है बाहर होती हैं। इसका मतलब ये नहीं है कि इनको डिसीज़ हुआ है, ये नेचुरली तौर पर इसी तरह के होते हैं, बाहर हुए होते हैं। लेकिन दूसरे जो नॉर्मल फिशेस हैं उसको अगर इस तरह की आँखों के अंदर कोई क्लाउडनेस आ गया है, स्वालन हो गई है, सूज गई है, इस तरह की डिसीज़ आई है, तो ज़रूरी है कि आप उसका ट्रीटमेंट करें। अगर क्योंकि ट्रीटमेंट नहीं करें मेन टाइम पर तो फिशेस जो है आपकी मर भी सकती है, उसकी आँखों को प्रॉब्लम हो सकती है, यहाँ तक कि उसकी आंखें जा भी सकती है। अगर आंखें चली जाए तो स्ट्रेस होकर फिशेस बहुत जल्दी मर जाती है। तो इसके ट्रीटमेंट के लिए ज़रूरी है कि आप उसको अलग रखें। अगर एक से दो तीन ज़्यादा फिशेस इस तरह की अफेक्टेड है तो मेन टैंक में ही आप ट्रीटमेंट कर सकते हैं। अगर एक फ़िश को इस तरह की डिसीज़ हुई है तो उसको अलग रखें, एक क्वारंटाइन टैंक के अंदर रख कर क्या करना है, डेली ट्वेंटी परसेंट पानी चेंज करते रहना है जब तक कि ये प्रॉब्लम सॉल्व ना हो जाए। और ट्वेंटी सिक्स टेम्परेचर रखना है, टेम्परेचर ट्वेंटी सिक्स या ट्वेंटी एट से ज़्यादा भी ना हो और ट्वेंटी सिक्स से कम भी ना हो, क्योंकि ज़्यादा टेम्परेचर ट्वेंटी सिक्स आप प्रॉपर मेंटेन करेंगे तो उसको इम्यून सिस्टम, उसकी बॉडी के सिस्टम को हेल्प करेगा इस फिशेस, इस डिसीज़ से फाइट करने के लिए। तो इसलिए ज़रूरी है उसके इम्यून सिस्टम को भी आप ध्यान रखें। तो उसको अलग रखें, अलग रखकर जैसा मैंने कहा कि उसको डेली ट्वेंटी परसेंट पानी चेंज करते रहे। और जब भी आप पानी चेंज करें, थोड़ा जो है एक दो तीन पिंचेस के बराबर, चुटकी के बराबर आप एक एक्वेरियम साल्ट डालना है। दूसरा साल्ट मत इस्तेमाल मत करें, एक्वेरियम साल्ट ही इस्तेमाल करें। इससे क्या होगा, आपकी फिशेस की आंखों को थोड़ा रिकवर करने में इससे इफेक्ट होगा। अगर आप चाहें तो आप मेडिसिन का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, जैसा कि जैसा कि मेट्रोजल टू हंड्रेड एम जी या मेट्रोनाइडाजोल टू हंड्रेड एम जी या मोक्स टू हंड्रेड टैबलेट्स, इस तरह के टैबलेट्स मिलते हैं एक्वेरियम स्टोर, मेडिकल स्टोर में। वहाँ पर जाकर लेकर आकर आप उसको क्या करना है, उसको घोल कर बारीक पाउडर की तरह करके एक कप के अंदर पानी में मिक्स करना है। वो पानी मिक्स करके वो उस पानी को टैंक के अंदर डालना है। अगर टैबलेट्स आप डायरेक्ट डालेंगे तो हो सकता है फ़िश उसको खा सकती है, इसलिए ज़रूरी है कि पहले उसको पानी में घोल लें एक कप पानी के अंदर, बाद उसको जो क्वारंटाइन टैंक में अलग रखे हो फ़िश को उसके अंदर डालें। बारह घंटे के लिए वेट करें। बारह घंटे वेट करने के बाद फिफ्टी परसेंट पानी चेंज करें। उसके बाद आप उसको फिफ्टी परसेंट नॉर्मल पानी ऐड करें। फिर तीन दिन तक कोई भी टैबलेट इस्तेमाल नहीं करना है, तीन दिन तक वेट करें, डेली ट्वेंटी परसेंट पानी चेंज करते रहे। पानी चेंज करने के बाद दो तीन पिंच जो पाव साल्ट यानी पाव टी स्पून के बराबर one point one one by four जैसा वन बटा फोर जो पिंचेस होता है एक्वेरियम साल्ट होता है उतना एक्वेरियम साल्ट डालें और टेम्परेचर का मेंटेन करें और क्वालिटी फूड भी मेंटेन करें। जैसा कि अच्छा क्वालिटी का फूड मेंटेन फीड करेंगे तो उसका इम्यून सिस्टम बहुत हेल्प करेगा इस डिसीज़ को फाइट करने के लिए। तो क्वालिटी फूड में फीड करें। इस तो इस तरह अगर आप तीन दिन में एक बार मेडिसिन दो ही बार देना है, दो से ज़्यादा मत दें, तीन दिन में एक बार, हफ्ते में दो बार टैबलेट्स दें, इससे हो जाएगा। सबसे पहले आप ट्राई करें वाटर चेंजेस, आप एक हफ्ते तक पानी चेंज करते रहे, डेली पानी चेंज करने के बाद थोड़ा एक्वेरियम साल्ट डालें, एक हफ्ते तक इस तरह ट्राई करें, हो सकता है इसी में प्रॉब्लम जो है सॉल्व हो जाता है सेवेंटी परसेंट। अगर इसमें सॉल्व नहीं हुआ तो उसके बाद आप मेडिसिन का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो इस तरीके से आप अपने फिशेस को पॉपाई से प्रॉब्लम से सॉल्व कर सकते हैं। तो उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको बहुत हेल्पफुल होगा। अगर हेल्पफुल है तो मेरे वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। फिर एक नए टॉपिक के साथ मिलते हैं, जब तक के लिए बाय बाय, खुदा हाफिज़, सत श्री अकाल, गुड बाय।